हमारे माननी अप्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के नित्रित्तों में गत दशक रहा है वर्ल्ड क्लास इंफ्रस्ट्रक्चर का, ड्रीम फिल्ड एक्स्प्रेस वे का, स्टेशन पुनर विकास का और लास्ट मिल किनेक्टिविटी का जिससे देश आज तेजी से पाच ट्रिलियन एकोनमी की ओर अग्रसर है मंत्री जी ने एक लाख पंद्रह हजार करोड रुपए से अधिक की राष्ट्री राजमार्क परियूजनाओं की सोगाद दी है इसी क्रम में 6700 करोड रुपए की लागत से अधिक की ग्यारहा परियूजनाओं का लोकारपण और शिला न्यास आज किया जा रहा है आज लोकारपण होने वाली परियूजनाए हैं एनिच 47 पर चार लेन हरदा से टीमा ग्राउं तथा चिचोली से वैतुल चार लेन का निर्मान कारें इससे इंदोर और नाकपुर के बीच कनेक्टिविटी सुगम होगी साथ ही हरदा और वैतुल क्षेत्र के किसानों और उद्योग के उत्पात को नई मंडियों तक आसान पहुँच मिलेगी जिससे यहां आर्थिक विकास आएगा एनिच 47 पर ही इंदोर से मध्ध प्रदेश गुजरात बॉर्डर चार लेन शेश भाग के निर्मान से मध्ध प्रदेश और गुजरात के बीच कनेक्टिविटी बेहतर होने से जावुआ, मंद सौर और धार जिलों में आर्थिक संपनता और खुशहाली आएगी इस परियूजना के अंतरगर दुरगटना संभावित माचलिया घाट के जामिती सुधार से एक घंटे का सफर केवल तस मिनट में पूरा होका NH 752 पर देवास से उजेन तक चार लेन मार्ग बन जाने से उजेन से देवास और भोपाल के बीच यात्रा का समय काफी कम हो जाएगा NH 552 जी पर उजेन से जालावाड और राजिस्थान बॉडर तक दो लेन विद पेवर शोल्डर के निर्माण से उजेन अगर जालावाड से राजिस्थान तक बेतर कनेक्टिविटी प्रदान होगी और साथ ही नलखेडा ग्राम में स्थिद प्रसिद बगलामों की मंदिर तक पहुच सुगम होगी आज ही लोकारपन हो रहा है होशंगाबाद जल प्रदाय परियूजना का इस परियूजना से लगभग 62,735 हित ग्राही लाभानवित होगे उजयन देवास इंदोर रेल लाइन का दोरी करण और बर खेड़ा बुदनी इटारसी रेल खंड पर तीसरी रेल लाइन से ट्रेनों की स्पीड बढ़ेगी जिससे यात्रा समय में बचत होगी साथ ही क्रिशी और स्थानी उत्पादों की तेज आवाजा ही होगी इटारसी नौर्थ साउथ ग्रेट सेपरेटर के साथ याड री मॉडलिंग से इटारसी याड में ट्रेनों का संचालन सुगमता से किया जा सकेगा साथ ही इटारसी स्टेशन से गुजरने वाली गाडियों को फ्लाइ ओवर से बाई पास किया जा सकेगा दिल्ली मुंबई रेल लाइन पर स्थेत रतलाम एवं मेगनगर रेलवी स्टेशन के पुनर विकास का शिला न्यास भी आज ही किया जा रहा है ये आदोनिक सविधाओं से लेस होगी जैसे की चोड़ा फुट ओवर ब्रिज, लिफ्ट, एसकेलेटर्स, प्रवेश और निकास के लिए अलग-अलग रास्ते, पार्किंग, कैफेटेरिया, प्रतीक शालय, आदी इन परियोजनाओं से दुरघटनाओं में काफी कमी आएगी, ट्रैफिक जैम से मुक्ति मिलेगी, महाकाल की नगरिव जेन तक श्रधालवों की आत्रा सुगम और तेज होगी, जिससे परटन और तिर्धाटन को बढ़ावा मिलेगा, किसानों की मंडि तक पहुत सुगम हो झाल